स्टुडेंट सैसंबंद लेक्चर नमबर टू में आपका स्वगत है और आज हम पढ़ेंगे सैसंबंद की थियोरी में सैसंबंद के परकार इससे पहले हमने सैसंबंद के अर्थ के बारे में पढ़ा था डिस्क्रिप्शन में अर्थ के बारे में दिया हुआ है ओपन कीजी चलाइगा आफी कितने प्रकार के होती है बेसीकली सब्स talked के पर कर को तीन गलूप में बाटा गया है पहला धनात्मक वा रिनात्मक सही सम्बंद, रेखिये वा बकरे रेखिये सही सम्बंद, सरल, भगणी वा आंशिक सही सम्बंद और तीनों को बिष्टार के साथ और उधारन के साथ और की एक्जामपल के साथ समझेंगे सबसे पहले धनात्मक वा रिनात्मक सैसंबंद क्या होता है सबसे पहले धनात्मक सैसंबंद को समझे धनात्मक सैसंबंद दो समंग स्रिणों में परिवर्तन एक ही दिशा में होता है तो उसे धनात्मक सैसंबंद कहते हैं जब हमारे पास दो चर होते हैं या दो सिर्णिया होती है जिसका परिवर्तन एक जैसा होता है एक जैसा अर्थत अगर एक सिर्णिय में ब्रिद्धी होती है तो दूसरी सिर्णिय में भी ब्रिद्धी होनी चाहिए एक सिर्णिय में कमी होती है तो दूसरी सिर्णिय में भी कम होनी चाहिए जब इस प्रकार का संबंद सिर्णियों के बीच में होता है तो उसे हम सह धनात्मक सह संबंद के नाम से जानते फॉर एक्जामपल दो चर है एक्स और बॉई यहां पर एक्स में ब्रिद्दिव पांच दस पंद्रा उसकी आधार पर बॉई में देखे यहां पर भी प्लस प्लस हो रहा है बढ़ा रहा है तो बॉई में भी कमी हो रही है तो यह धनात्मक सह संबंद है ठीक है दूसरा एक्स पच्चिस बीस एनकि इसमें कमी हो रही है तो बॉई में दस आठ छे इसमें भी कमी हो रही है एनकि दोनों की दिशा समान है तो समान दि जिसको positive correlation कहते हैं, ने कि नेगेटिभ correlation, धनाफमक्स है संबंद में दोनों में समान दिशा में परीवर्तन होता है, लेकिन दो स्रिणों में समान दिशा करह समान होता है अर्थात एक स्रेणे में ब्रिद्धी होती है तो दूसरी स्रेणे में कमी होती है या फिर एक स्रेणे में कमी होती है तो दूसरी स्रेणे में ब्रिद्धी होती है फॉर एक्जामपल अगर हम डिमांड एंड प्राइस की बात करें बस्तू की मांग की और बस्तू की कीमत में हम यह देखते हैं किसी भी बस्तू की कीमत जैसे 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 से बढ़ती चले जाती है उसकी मांग में बैसे बैसे कमी आती चले जाती है तो यहाँ पर रिनात्मक सैसम्मन पा जाता है एक्जामपल के तौर के समझे X और Y दो चर है X में ब्रिद्धी हो रही है 10, 20, 30 अगर इसमें प्लस हो रहा है बढ़ रहा है तो Y में देखिए 30, 25, 20 एमर कमी आ रही है उसके उल्टा दूसर लेते है X में जो है कमी आ रही है 30, 25, 20 तिसके तुलना में Y में ब्रिद्धी हो रही है 7, 14, 21 यहाँ माइनस है यहाँ पर प्लस है तो इस परकार के संबंद को रनात्मक सह संबंद कहते हैं अब हम दूसरी ग्रूप में आते है बरेक टू रेखिये बाव बक्रे रेखिये सह संबंद सबसे पहले रेखिये सह संबंद यहाँ की linear correlation अधि दो समंग सेरिनों की परिवर्तन का अनुबात स्थाई होता है अब एपर अनुबात का मतलब यह होता है जो दो चर परिवर्तित हो रहे हैं उसे परिवर्तन होने का अनुपात यहाँ की परिवर्तन होने की धर अगर एक जैसे होती है, पहले में एक तो दुसरे पांच हो रहा है, तो हर बार एक और पांच के अनुपात में परिवर्तन होना चाहिए, तो जब समान अनुपात में परिवर्तन होता है, तो उसको रेखिय सैसंबंद होता है, कहते हैं, रेखिय सैसंबंद में दुनों चरू यहांने कि दस-दस का परिवर्तन हो रहा है और वाई में पचास से सौ, सौ से पचास पचास का परिवर्तन हो रहा है यहांने कि X में होने वाई दस परिवर्तन उसमें बाई में परिवर्तन हर बार समान है यहांने कि दोनों में परिवर्तन कितना एक और पांच का है तो इसे हम धनात्मक ऐसरी रेखिये सहसंबंद कहते है क्योंकि हमार परिवर्तन होने का जो दर है वो एक समान है दूसरा रेखिये बकरे रेखिये सहसंबंद बकरे रेखिये सहसंबंद में ये रेखिये सहसंबंद का बिल्कुल बिप्रित है अर्थाथ परिवर्टन का अनुपात स्थिर नहीं होता है और एने कि झो X और Y में जो परिवर्टन होगा और एने कि दो बस चरूख के वीश परिवर्टन होगा वो अलग-अलग अनुपात में कभी भी कुछ भी हो सकता है जैसे पहले यहां पर X में 10, Y में 20 यूनिट X 30 तो Y है 50 फिर X 30 है Y है 90 अब दुनों में अनुपात निकले पहले जो है 1 और 2 का अनुपात है फिर 2 और 5 का अनुपात है फिर 1 और 3 का अनुपात है जहाँ पर अनुपात में परिवर्टन होता है तो ऐसे अनुपात हुम बक्रे रिकिए था तिसरा बर्ग सरल, भवणी और आंसिक सहसंवंग ये बिल्गों असान है समझने में सरब सहसंवंग तो चरों की बीच पाए जाने वाले सहसंवंग को सरल सहसंवंग कहते हैं जब हमारे चर केबल दो होते है तो ऐसे संबंद को हम सरल से संबंद कहते हैं, इन दोनों में से एक कारण और दूसरे उस कारण का प्रभाव बताती है, मतलब यहाँ पर एक कारण होता है, दूसरा उसका प्रभाव होता है, एने कि एक बस्तूप में होने वाले परिवर्तन का प्रभाव दूसरे बस्तूप म पड़ता है, हब हम थर्ड ग्रूप के दूसरे टाइप की बात करें बहुगणी सहसंबंद बहुगणी सहसंबंद का मतला होता है जब सौतंदर चर मुल्द दो या दो से अधिक होते हैं और आसिच चर मुल्द केवल एक ही होता है तब उसे बहुगड़ी सहसंबन्द कहते हैं यहां पर चर जो है दो से ज़्यादा होते हैं और उस पर आसिच चर मुल एक होता है तो ऐसे को हम बहुगड़ी सहसंबन्द कहते हैं फॉर एक्जामबल और हम बर्शा की मातरा की बारत करें और उत्पादन का प्रवाग जो है बारिस पर भी होता है उत्पादन बढ़ता है उत्पादन का प्रवाग अच्छा होता है तो अब भी उत्पादन में ब्रिद्धी होती फॉर्ग उत्पादन में ब्रिद्धी है उसी प्रकार की जो सच संब्द है इस सच संब्द को यह निकि दो से अधिक चरों का प्रियोका तीसरी पर पड़ता है तो उसे बहुआ बड़ी सह संब्द कहते हैं आशिक सैसंब्द अधिक चरमुलो का तो अध्यन किया जासकता है प्रब्द बर्शा होनिकों या पिर हम बात करें और उत्पादन की पाथ दो पात करते हैं कितना उत्पादन हुआ या फिर अथिक चरों की बात होती है लेकिन हैं आपके बात में दो चरों का ही रेजल्ट निकाला जाए तो उसे हम आंसिक साहसंबंद कहते हैं आंसिक इसलिए क्योंकि अपर कुछ इस्थिर रहता है कुछ में अनुपाद ग्यात किया जाता है थैंक यू वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच में शेर कीजिएगा औ क्योंकि इसके बाद मैं साहसंबंद कैसे ग्यात किया जाएगा काल्कुरेशन विदी और इस्पेरिमेंट मिदी दोनों के बारे में बिद एक्जामपल को समझाऊंगा